हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं साढ़े सात के वी ए का एयर कूलिंग जनरेटर का प्राइस एंड रिव्यू डिटेल्स के बारे में हम जानेंगे। सो, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि यहाँ पर अगर आप एयर कूलिंग जनरेटर लेते हैं तो आप इस जो जनरेटर है इसको आप कैसे यूज़ करेंगे और कहाँ यूज़ करेंगे जो आपके लिए सही रहेगा। एंड इसमें हम कितना लोड डालेंगे, कोई भी सामान हो इलेक्ट्रॉनिक या फिर जो भी है, हम इसमें कितने हज़ार वाट तक लोड डाल सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। एंड दोस्तों बात साथ आ, मतलब बात यहाँ पर साथ ही साथ करेंगे कि इसमें हम कितना एचपी का इंजन के साथ लेंगे जो हमारा जनरेटर जो है काफ़ी अच्छा लोड दे सके, और इसमें अल्टरनेटर हम कितने एम्पियर वाला लेंगे जो हमें काफ़ी अच्छा यहाँ पर आउटपुट मिल सके। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, वीडियो काफ़ी छोटा बनने वाला है, ज़्यादा लंबा नहीं बनेगा। सो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल में सेट कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर साढ़े सात के we air cooling generator के बारे में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर साढ़े सात के V air cooling generator के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें रेडिएटर नहीं होता है, ओनली यहाँ पर हमें जनरेटर को स्टार्ट करना होता है। देन यहाँ पर हम जो भी इसमें रन करवाना चाहते हैं वो हम यूज़ कर सकते हैं। इसमें पानी या फिर कुलेन ये सब हमें डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ओनली ये जो है हवा से ही अपने आप जो है ठंडा होते रहता है। अब दोस्तों मैं यहाँ पर बताऊँ इसका स्पेसिफिकेशन कुछ, जैसे कि आप इसमें कितने एचपी का इंजन लेंगे, इसमें कितना लोड डालेंगे, ये सारी चीज़ डिटेल्स। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप साढ़े सात के वी ए का अगर एयर कूलिंग जनरेटर लेते हैं खासकर, तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है इंजन आपको लेना है वो लेना है लगभग चौदह एचपी का इंजन लेना मतलब कि होना चाहिए जनरेटर में। आप जो है अगर जनरेटर लेते हैं तो आप उसमें इंजन जो है देख के लीजिएगा, चौदह एचपी का कम से कम जो है इंजन होना होना चाहिए, जो कि साढ़े सात के वी ए का मैं बता रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा के वी ए का लेते हैं तो उसका ज़्यादा इंजन जो है एच पी होना चाहिए। तो यहाँ पर साढ़े सात के वी ए का अगर आप जनरेटर लेते हैं एयर कूलिंग वाला तो चौदह एच पी का कम से कम लगभग होना चाहिए, जो कि काफ़ी अच्छा आउटपुट आपको मिल सके और जनरेटर जो है गर्म ना हो। और दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं साढ़े सात के वी ए के अल्टरनेटर के साथ आपको जो है तीस एम्पियर का कम से कम जो है आपका जो जनरेटर होता है वो आपका तीस एम्पियर का होना चाहिए अल्टरनेटर, जो काफ़ी अच्छा आपको लोड दे सके। अगर लगभग अट्ठाईस एम्पियर का भी होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, काफ़ी अच्छा लोड आप ले सकते हैं। तो अट्ठाईस तीस एम्पियर का कम से कम होना चाहिए। अगर आपका उससे कम होगा तो आपका लोड जो है मतलब आप ज़्यादा लोड नहीं डाल सकते, जो है आपका कम लोड में ही आपका जो है आउटपुट जो है अच्छा नहीं मिलेगा। आपको ज़्यादा लोड लेना है तो आप कम से कम अट्ठाईस या फिर तीस एम्पियर का जो है अल्टरनेटर देख के लीजिए, काफ़ी अच्छा आउटपुट आपको मिल जाएगा।
साथ ही साथ दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर साढ़े सात के का जो हमारा Air Cooling generator है, हम इसको दोस्तों कहाँ यूज़ करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे अगर आप घर में यूज़ करना चाहते हैं तो जो है आउटडोर, मतलब आउटडोर बाहर, जैसे कि अगर आप खुले में इसको रखते हैं बाहर में, जैसे कहीं पेड़ के पास या फिर कहीं छपरी के पास रखते हैं, तो वहाँ पर आप रख के इस जनरेटर को यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी सही रहेगा। और अगर आप इंडोर में यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि कहीं घर के अंदर या फिर कहीं सकरे मतलब जगह पे, जैसे कि जहाँ कम जगह होता है, छोटे से जगह में, जैसे कि हम कह सकते हैं पिकअप वैन में जैसे होता है, डीजे वगैरह में जगह नहीं होता है, वहाँ हवा जो है आने का जो है रास्ता नहीं होता है, तो उस टाइप के सिचुएशन में आप यहाँ पर Air Cooling generator मत लीजिए, यहाँ पर आप वाटर कूलिंग जनरेटर यूज़ करिए, जो कि काफ़ी सही रहेगा। अगर आप इंडोर के लिए यूज़ करते हैं तो यहाँ पर वाटर कूलिंग जनरेटर यूज़ करिए, काफ़ी सही रहेगा, इंजन जो है गर्म नहीं होगा। और इसमें अगर आप इंडोर यूज़ करते हैं, जैसे कि कहीं छोटे से जगह में आप रख देते हैं और पैक कर देते हैं और जनरेटर को जो है आप यूज़ करेंगे जैसे चालू करके, तो आपका जो है इंजन जो है गर्म हो जाएगा और उसमें जो है कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसलिए यहाँ पर आप आउटडोर में Air Cooling generator को यूज़ करिए, जो कि काफ़ी सही रहेगा। जैसे कि टेंट के लिए भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाहर में जैसे रख के आप टेंट में जो है लाइट वगैरह जो भी है डीजे वगैरह चला सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली हम बात करते हैं साढ़े सात के लिए Air Cooling generator का प्राइस के बारे में। तो यहाँ पर प्राइस लगभग दोस्तों सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, दो हज़ार पाँच हज़ार के आसपास जो है ऊपर नीचे हो सकता है। तो दोस्तों इसका प्राइस जो है लगभग चालीस हज़ार के अप्रॉक्स आप मान के चलिए आपको जो है पड़ जाएगा इतना प्राइस। और बात करते हैं कौन सा कंपनी का लेंगे, तो यार कोई भी कंपनी आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बस ओरिजिनल होना चाहिए। बहुत सारे कंपनी आते हैं, जो आपको अच्छा लगता है वो आप कंपनी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और प्राइस मैंने बता दिया है चालीस हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा। मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं। और वही हम बात करते हैं तो अगर आप रेडिएटर वाला लेना चाहते हैं तो उसका वीडियो मैंने बना दिया है। एंड दोस्तों बात करते हैं इसमें मैंने lod calculation के बारे में जैसे बताया था, तो lod calculation मैंने नहीं बताया इसमें। तो यहाँ पर lod calculation के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर लोड आप इस, इस जनरेटर में आपको डालना है लगभग 6000 वाट से लेकर के साढ़े छः हज़ार वाट तक आप डाल सकते हैं। अगर आप डीजे एम्पलीफायर लगाना चाहते हैं तो भी आप लगभग साढ़े छः हज़ार वाट का लोड डालिए, काफ़ी सही रहेगा। जैसे फुल्ली लोडेड आप डालते हैं तो साढ़े छः हज़ार वाट के आसपास आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए दोस्तों, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और ऑल में सेट कर लेना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।